Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है, क्योंकि हम चाहते हैं कि पढ़ाई को लेकर आपको किसी भी तरह की परेशानी का सामना ना करना पड़े। कोई भी परेशानी है, कहीं पर भी अटके हैं, कोई भी क्वेश्चन है, कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही, तो बस आ जाइए magnet brains और अपनी सारी समस्याओं का सोल्यूशन 100% फ्री में लेकर जाइए। साथ ही आपके एग्जाम हो, टेस्ट हो, रिवीजन हो, कुछ भी हो, हर एक की चीज़ की प्रिपरेशन भी हम टाइम टू टाइम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो आज भी इसी तरीके से आपकी एक प्रिपरेशन हम करा रहे हैं, वो है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन की। जब हमारे बोर्ड एग्जामिनेशन आते हैं तो सारी प्रिपरेशन तो करते हैं, लेकिन साथ में एक चीज़ और हम करते हैं, वो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम ज़रूर देखते हैं। तो आज जो हम लेकर आए हैं वो भी आपका CBSE previous year question solutions है, विद सोल्यूशन लेकर आए हैं। आज हमारा जो है वो है class 12th Hindi इलेक्टिव की बुक है अंतरा भाग 2, उसके पद्य खंड का अध्याय है 6, शेर पहचान चार हाथ साझा। ये चार लघु कथाएं इस पाठ के अंदर हैं। इस पाठ से पिछले 10 सालों में यानी कि 2022 से लेकर 13 तक कैसे कैसे क्वेश्चन और किस तरीके से पूछे गए हैं वो सभी हम आज आपको कराएंगे। तो चलिए देखते हैं, क्योंकि इसके अंदर चार ऐसी स्टोरीज थी जो पढ़ने में बड़ी इंटरेस्टिंग थी, हम लोगों ने पढ़ी थी। तो जाहिर सी बात है जब स्टोरी पढ़ चुके हैं तो क्वेश्चन कहीं से भी पूछ लीजिए, हम आसानी से बता सकते हैं। तो शुरू करें। तो सबसे पहले जो हम करने जा रहे हैं वो है ए, इस जो चार लघु कथाएं हैं शेर पहचान चार हाथ साझा के जो लेखक हैं उनका जीवन परिचय, उनकी रचनाएं, उनकी काव्यगत विशेषताएं, भाषा शैली, इनको हम जानेंगे। तो देखिए क्या है प्रश्न पहला, असगर वजाहत के जीवन और रचनाओं का संक्षिप्त परिचय देते हुए उनकी भाषा शैली की दो प्रमुख विशेषताएं ये सोदाहरण स्पष्ट कीजिए। ठीक है, अब ये जो प्रश्न हमसे पूछा गया है देखिए 2019, 16, 15, 14, 13, तो 10 सालों में 10 पिछले 10 सालों में 5 सालों में ये प्रश्न पूछा गया है। तो अब आप समझ गए कि इतना इंपॉर्टेंट है, तो बहुत ध्यान से इसको देखिएगा। तो शुरू करते हैं सबसे पहले जीवन परिचय, क्योंकि हमने बताया ना जीवन परिचय, रचनात्मक गतिविधियां और भाषा शैली, ये चीजें हमें इनकी करनी है। तो जीवन परिचय शुरू कर रहे हैं। असगर वजाहत का जन्म 5 जुलाई 1946 को उत्तर प्रदेश राज्य के फतेहपुर जिले में हुआ था। वे हिंदी साहित्य में एक कथाकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। उनकी प्रारंभिक शिक्षा फतेहपुर में हुई। एमए यानी हिंदी तथा पीएचडी की उपाधि असगर वजाहत ने अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय से प्राप्त की। इनके लेखन का प्रारंभ वर्ष 1960 में हुआ। शुरू में उन्होंने पत्र पत्रिकाओं में लेखन कार्य किया। बाद में जामिया मिल्लिया विश्वविद्यालय में अध्यापन का कार्य करने लगे।
असगर वजाहत वर्ष 1981 से उन्नीस सौ तिरासी तक जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में रिसर्च एसोसिएट के रूप में कार्यरत रहे। तो ये इनका जीवन चल रहा है। अब हम आ गए जो है रचनात्मक गतिविधियां। अब इनकी जो गतिविधियां रचनात्मक रही हैं वो क्या है, देखिए। असगर वजाहत ने कहानी, नाटक तथा लघु कहानियां लिखी हैं। उन्होंने फिल्मों तथा धारावाहिकों के लिए पटकथाएं भी लिखी हैं। तो यानी कि इन्होंने कहानी, नाटक और लघु कहानियां तो लिखी हैं, लेकिन जो सीरियल्स आते हैं, फिल्म्स आती हैं, उनके लिए भी स्क्रिप्ट्स लिखी हैं। पटकथा का मतलब होता है, पट मतलब पर्दा और कथाएं। तो जब हम किसी पर्दे के लिए कथा लिखते हैं तो उसको बोलते हैं पटकथाएं। खास तौर से ये हमारी क्या होती है, सीरियल्स होते हैं, फिल्म्स के लिए जो कहानियाँ लिखी जाती हैं उन्हीं को बोलते हैं, जिसे हम स्क्रिप्ट बोलते हैं। अब आते हैं असगर वजाहत के कहानी संग्रह कौन कौन से हैं, देखिए। दिल्ली पहुंचना है, स्विमिंग पूल, सब कहाँ कुछ, आंधी बानी, आधी बानी तथा मैं हिंदू हूँ है। इन्होंने इन्होंने फिरंगी लौट आए, इन्ना की आवाज़, वीरगति, समिधा, जिस लाहौर नहीं देखा तथा अकी नाटकों की रचना करी है। ये उनके नाटक रहे। सबसे सस्ता गोश्त असगर वजाहत के नुक्कड़ नाटकों का संग्रह है। <coughs> तो जो चौराहों पर जो नाटक किए जाते हैं लोगों को अवेयर करने के लिए, वो क्या कहलाते हैं, नुक्कड़ नाटक। तो उन्होंने ऐसे नुक्कड़ नाटकों की भी रचना करी जिसमें बहुत सारे कई नाटक हैं। तो पूरे नुक्कड़ नाटकों का संग्रह जो है वो है सबसे सस्ता गोश्त के नाम से, जिसमें कई सारे नाटक हैं। उन्होंने रात में जागने वाले, पहर दोपहर, सात आसमान तथा कैसी आगी आगी लगाई उपन्यासों की रचना करी है। तो ये उनके उपन्यास हैं। असगर वजाहत ने गजल की कहानी, वृत्तचित्र का निर्देशन तथा बूंद बूंद धारावाहिक का लेखन भी किया है। अब आ जाते हैं उनकी भाषा शैली पे। इन्होंने इतनी सारी विधाओं में, साहित्य की इतनी विधाओं में कार्य किया है, तो उनकी भाषा शैली भी उम्दा ही रही है, क्योंकि इनकी कृतियों को बहुत ज़्यादा जो है वो प्रसिद्धि मिली, लोगों ने पढ़ा है। तो देखिए क्या है, असगर वजाहत की भाषा में सबल भावाभिव्यक्ति तथा व्यंग्यात्मकता के साथ गंभीरता का भाव भी रहता है। देखिए जहाँ पर हम मनोरंजनात्मक तौर से काम करते हैं, यानी कि लोगों को हम हंसाते भी हैं, उन्हें पढ़ने में मज़ा भी आता है, तो ऐसी जो कृतियाँ होती हैं वो पाठकों द्वारा बहुत पसंद करी जाती हैं। तो असगर वजाहत जी की जो कृतियाँ रहीं उसमें देखिए दिया है व्यंग्यात्मकता है। व्यंग्यात्मकता मतलब हंसी मजाक के साथ भावों की अभिव्यक्ति करी जाती है और वो भी बहुत ही गंभीर टॉपिक्स पे। जैसा कि हमने देखा यहाँ पे जो हमने चार लघु कथाएं पढ़ी हैं वो इन्होंने प्रतीकात्मक तौर पर हमारे सामने रखी। शेर के माध्यम से इन्होंने हमारे सामने क्या रखा था, वो जो है समाज की जो समस्याएं होती हैं, सरकार सरकार की जो व्यवस्था, जो नीतियां चलाते हैं वो लोगों को किस तरह नुकसान दे देती हैं, उन तक जो सही चीज़ें नहीं पहुंच पाती उसके लिए।
फिर पहचान के माध्यम से, Char Haath, Sajha, इन सभी के माध्यम से कहीं ना कहीं इन्होंने प्रतीकात्मक तौर से समाज की जो परेशानियां थी वो हमारे सामने रखी थी। मुहावरे तथा तद्भव शब्दों के प्रयोग में सह, सहजता एवं सादगी की प्रवृत्ति देखने को मिलती है। वे प्रतीकों के माध्यम से सहज भाषा में गंभीर विषयों को प्रस्तुत करने में सक्षम हैं। तो मतलब कोई भी गंभीर विषय हो उसे बहुत ही आसानी से वो प्रस्तुत कर देते हैं। असगर वजाहत बहुमुखी प्रतिभा के साहित्यकार होने के साथ ही उनका हिंदी साहित्य में विशेष योगदान है। उन्होंने अपने साहित्य अर्थात रचनाओं में मजदूरों की पीड़ा, मजदूरों का शोषण, समाज में व्याप्त शोषक शोषित की दशा, किसानों की दुर्दशा आदि पर व्यंग किया है। जो हमने देखा Sajha में, जो हमारी Sajha लघु कथा थी उसमें भी हमने देखा था कि किस तरीके से किसानों की दुर्दशा थी, Char Haath में मजदूरों का शोषण था, ये सब चीज़ हमने देखी थी। चलिए अब आते हैं हम संपूर्ण पाठ आधारित प्रश्न पर जो अब हमसे पिछले दस सालों में पूछे गए हैं। तो पहला प्रश्न जो है वो है, लघु कथा में लेखक ने शेर के मुंह में छोटे छोटे जानवरों के घुसते चले जाने का वर्णन क्यों किया है? क्यों वो कह रहे हैं कि छोटे छोटे जानवर सब, छोटे छोटे जानवर क्या हैं? वो आम जनता है। और शेर का मुंह क्या है? सरकार की जो वो योजनाएं हैं जिसमें वो आम जनता फंसती चली जाती है। हम्म ये प्रश्न हमसे 2021 और 22 में पूछा गया था। 22 में हमारा जो सेकंड टर्म था वो सब्जेक्टिव था, उसमें ये प्रश्न आया था। देखिए क्या है, शेर लघु कथा में लेखक ने शेर के मुंह में छोटे छोटे जानवरों के घुसते चले जाने का वर्णन शेर द्वारा किए गए छलावे के कारण किया कि शेर ने जो छलावा किया था उसके कारण। जंगल के सारे जानवर एक आशा, एक सपने के साथ शेर के मुंह में समाते चले जाते हैं। उनको वहां सुखमय जीवन का प्रलोभन देकर बताया जाता है कि वहां उनकी आवश्यकता का हर सामान मौजूद है, किंतु सच्चाई इसके विपरीत है। इसी प्रकार रोजगार के दफ्तर नवयुवकों को सपना देते हैं, उन्हें लगता है कि उनके आवेदन करने से उनका जीवन सुखमय हो जाएगा। इसी आकांक्षा में लोग अपनी आयु व्यतीत कर लेते हैं, जबकि वह दफ्तर शेर के मुंह के समान है। तो इन्होंने क्या ये बताया कि जो आपके एम्प्लॉयमेंट ऑफिस होते हैं वहाँ पर आप एप्लीकेशन डाल देते हो कि चलो भाई हमें जल्दी नौकरी मिल जाएगी, लेकिन ऐसा होता नहीं। हम वेट करते रहते हैं, करते रहते हैं, हमारा बारी नहीं आती, हमारा कभी इंटरव्यू कॉल ही नहीं आता, कुछ नहीं होता। तो उसी तरीके से शेर ने क्या किया, अपना मुंह खोल के लेट गया। उसने ये बताया कि भाई अगर तुम लोमड़ी हो तो तुम्हें अंदर बहुत खाना मिलेगा, तुम अगर भाई गधे हो तो तुम्हें अंदर बहुत अच्छी घासें मिलेगी। तो सबको सबकी ज़रूरत का सामान का लोभ देते हुए शेर ने अपने मुंह के अंदर बुला लिया। तो यहाँ पर एक प्रतीकात्मक तौर पे इन्होंने और रखा कि भाई सरकार जो है वो ऐसी बहुत सी व्यवस्थाएं चला देती है, बहुत सी ऐसी योजनाएं चला जाती हैं कि लोग उसमें फंसते चले जाते हैं, लेकिन यहाँ पर उनका हमेशा शोषण हो जाता है। ये चीज़ भी उन्होंने बताने की कोशिश करी थी।
अब आते हैं दूसरे प्रश्न पर। देखिए क्या है, आपकी पाठ्य पुस्तक में संकलित असगर वजाहत की लघु कथाओं में आप किसे सर्वाधिक सशक्त मानते हैं और क्यों, तीन कारण लिखिए। तो अब यहाँ पर जो है हमने जो अभी लघु कथाएं पढ़ी उसी में से आपको एक बतानी है कि कौन सा आपको सही लगती है और क्यों लगती है। तो देखिए चार हैं, अब हमको शेर पसंद आ सकती है तो किसी को Char Haath समझ में आ सकती है, किसी को Sajha समझ में आ सकती है, तो आपको जो सही लगती है आपको वो लिखना होगा, लेकिन किस तरीके से लिखेंगे ये हम आपको यहाँ पर बता देंगे। ये प्रश्न हमसे पूछा गया है सन 2019 में। देखिए क्या है, शेर कहानी में लेखक ने शेर की व्यवस्था का प्रति, व्यवस्था को प्र, का प्रतीक बनाया है। यह व्यवस्था विसंगतियों से भरी है। यह धारणा एक छलावे के समान है। जंगल के सारे जानवर एक आशा एक सपने के साथ शेर के मुंह में समाते चले जाते हैं। इसी प्रकार रोजगार के दफ्तर वर्तमान युग में नवयुवकों को सपने दिखाते हैं। यह एक पहला कारण है। ठीक है, पहला कारण, हम तीन कारण उन्होंने पूछे तो हमने पहला कारण बता दिया। अब देखिए दूसरा कारण क्या है, यह है कि वर्तमान युग में नवयुवकों को लगता है कि यहाँ आवेदन देने से नौकरी मिलेगी, उनका जीवन सुखमय हो जाएगा। इसी आकांक्षा में लोग अपनी उम्र व्यतीत कर लेते हैं, परंतु ऐसा होता ही नहीं है, क्योंकि हम एक उम्मीद लगाए बैठे हैं मगर हमारे कहीं से वहां से कॉल आती ही नहीं है। तीसरा कारण क्या है, यह है कि लेखक ने वर्तमान समय में समाज में के ऐसे व्यक्तियों के व्यक्तित्व को भी प्रकाशित किया है जो दोहरा जीवन जीते हैं। आज राजनीति, धर्म और शासन केवल अपनी स्वार्थ सिद्धि हेतु है। तो हमने बताया ना, तो यहाँ पर खुली खुला हुआ मुंह वो हर एक व्यवस्था को दर्शा रहा है जहां लोगों को प्रलोभन दिया जाता है और लोग उसमें फंस जाते हैं, चाहे वो राजनीति हो, धर्म हो, सरकार की योजनाएं हो, कुछ भी हो, किसी भी तरीके से वो हो सकता है। तो ये तीन चीजें हैं, हैं, कारण पूछे गए थे, हमने तीन कारण बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास में, शेर के मुंह और रोजगार के दफ्तर के बीच क्या अंतर बताया गया है? इस लघु कथा के माध्यम से लेखक ने हमारे समाज की किस व्यवस्था पर व्यंग किया है? तो यहाँ पर देखिए क्या है, ये प्रश्न हमसे 2016 में पूछा गया है। तो देखिए क्या है, शेर के मुंह में रोजगार का दफ्तर है, यह धारणा एक छलावे के समान है। जंगल के सारे जानवर एक आशा एक सपने के साथ शेर के मुंह में समाते चले जाते हैं। सबको यही लगता है कि उनका जीवन वहां सुखमय होगा। इसी प्रकार रोजगार के दफ्तर वर्तमान युग में नवयुवकों को सपने दिखाता है कि नहीं ठीक है, आप अगर हमारे यहाँ जॉब करेंगे तो आपको बहुत कुछ मिलेगा, इस तरीके से। फिर आता है, यहाँ उन्हें योग्यता अनुसार उचित पारिश्रमिक तथा रोज पारिश्रमिक पर रोजगार मिलता है। उन्हें लगता है कि यहाँ आवेदन देने से नौकरी मिलेगी और उनका जीवन सुखमय हो जाएगा। इसी आकांक्षा में लोग अपनी उम्र व्यतीत कर लेते हैं, जबकि रोजगार का दफ्तर शेर के मुंह के ही समान है। कि मतलब जो एक बार हम उसके अंदर गए तो वहां पे फिर हमें कुछ मिलना नहीं है, हम अपना ही जीवन समाप्त कर लेंगे। तो वो इस तरीके से बताया गया है। अतः शेर का मुंह तथा रोजगार के दफ्तर में कोई अंतर नहीं है। इस लघु कथा के माध्यम से लेखक ने वर्तमान शासन व्यवस्था की विडंबना पर व्यंग किया है।
इसके साथ ही साथ उन्होंने समाज के ऐसे व्यक्तियों के व्यक्तित्व को भी प्रकाशित किया है जो दोहरा जीवन जीते हैं। आज राजनीति, धर्म और शासन केवल अपनी स्वार्थ सिद्धि हेतु है। जब तक हम तत्कालीन समाज, शासन व्यवस्था और उसके कर्ता धर्ताओं का समर्थन करते रहेंगे तब तक सब कुछ अनुकूल रहता है। मतलब जो भी प्रशासन में है हम उनके हिसाब से काम करते रहेंगे तब तक हमारी लाइफ बिल्कुल सेट है, हमें कोई परेशानी नहीं है। परंतु जैसे ही हम अपने हितों के लिए आवाज़ उठाते हैं, जैसे हम चाहते हैं कि नहीं हमारे साथ गलत हो रहा है, हम कुछ कर, हमें कुछ करना चाहिए, ए तुरंत ही वह अपना मुखौटा उतारकर हिंसक रूप में सामने आ जाते हैं। अब इसको कैसे बताया कि भाई शेर मुंह खोले बैठा था, उसने जो व्यवस्था चलाई सारे जानवर चलते जाते। अगर कोई जानवर मना कर देता कि नहीं ये तो गलत है, हम अंदर जाएंगे तो हम मर जाएंगे, उसके अंदर कुछ भी नहीं है, अगर वो ऐसा करता तो वो जो शांत लेटा हुआ शेर था वो अपनी शांति को त्याग करके तुरंत हिंसक बन जाता। उसी तरीके से शासन व्यवस्था है, हम अगर शासन व्यवस्था के साथ साथ चलते रहेंगे चुपचाप मुंह दबाए तो कुछ नहीं होगा। लेकिन जैसे ही हमने उसका विरोध करना शुरू किया, अपने हितों के लिए आवाज उठानी शुरू करी, वो तुरंत ही एग्रेसिव हो जाता है, एक्शन में आ जाता है, हमारे खिलाफ एक्शन लेने लगता है। तो ये चीज उन्होंने बताई है। शेर कहानी में लेखक ने शेर की व्यवस्था का प्रतीक बताया है। यह व्यवस्था विसंगतियों से भरी है, अपनी शक्ति के बल पर वह शोषण तथा सामान्य निरीह जनता की मूल भावना को छलने का काम करती है। तो जैसे बताया कि व्यवस्थाएं ऐसी होती हैं जो भोले भाले सामान्य लोग होते हैं, जिन्हें ज़्यादा टेक्निकल लैंग्वेज नहीं आती, वो लोग इसमें फंसते चले जाते हैं। यह व्यवस्था अपनी शर्तों पर जनता को चलाना चाहती है। यह वह सपनों का लालच देती है, सपनों के लोभ में जनता उसके पेट में समा जाती है, जिससे सामान्य जनता का अपना अस्तित्व समाप्त हो रहा है। साथ ही जनता में विरोध की क्षमता भी समाप्त होती जा रही है। शेर स्वयं को अहिंसक तथा सह अस्तित्ववाद का समर्थक कहता है। वह अपनी नृशंसता को सामाजिक गुणों का आवरण देकर सबको छलता है कि मतलब ठीक है मैं अच्छा हूँ, शांत हूँ, तुम कर लो, तो उस तरीके से उस सबको बेवकूफ बना रहा है। अब आते हैं प्रश्न संख्या चार पे। यहाँ पर क्या दिया है, राजा ने कौन कौन से हुक्म निकाले, सूची बनाइए और इनको निहितार्थ कीजिए। तो राजा ने कई हुक्म निकाले थे, आंखें बंद कर लेने, कान बंद कर ले, मुंह सिल ले, तो ये जो हुक्म निकाले थे इनको हमें यहाँ पर बद लिखना है। तो देखिए क्या है, राजा ने निम्नलिखित हुक्म निकाले। पहला हुक्म था सब लोग अपनी आंखें बंद कर लें, यदि लोग आंखें बंद रखेंगे तो सुखपूर्वक रहेंगे, और जो आंखें खोल कर रहेगा अर्थात राजकाज की प्रक्रिया में रुचि रखेगा तो वह शांति से नहीं रह सकेगा, इसलिए जो भी शासन तंत्र द्वारा किया जा रहा है उसे अनदेखा करें। तो यहाँ पर इसके पीछे क्या है, आप अपनी आंखें बंद कर लो, राजा ने यह आदेश दिया। तो आदेश देने का तात्पर्य यह था कि आप अगर अपनी आंखें बंद कर लोगे तो जो हो रहा है उसे एज इट इज एक्सेप्ट करोगे, और अगर आंखें खुली रहेंगी तो आपको लगेगा ये सही नहीं है, तो आप शासन व्यवस्था के कार्यों में हस्तक्षेप करेंगे और तब क्या होगा, तब द्वंद्व शुरू हो जाएगा, शासन को भी तकलीफ होगी, आपके साथ भी संघर्ष होगा, करना पड़ेगा। तो इसलिए शासन तंत्र जो है वो शासक द्वारा सुचारू रूप से चलता रहे, कोई बाधा नहीं आए, इसलिए ये कहा गया कि अपनी आंखें बंद रखिए, आप शासन के कार्य में कोई हस्तक्षेप नहीं करिए। दूसरा उन्होंने जो हुक्म दिया वो क्या था, अपने कानों में पिघला हुआ शीशा डलवा लें, अर्थात अपने कानों को बंद कर लें। आप शासन विरोधी बातों को सुनेंगे नहीं तो आप शासन का विरोध करेंगे नहीं, ये चीज उनका था। तो देखिए क्या है, सुनना जीवित रहने के लिए अनिवार्य नहीं है। राजा के अनुसार जो व्यक्ति राज्य व्यवस्था की बातों पर ध्यान देगा उसे जीवित नहीं छोड़ा जाएगा। जो जीवित रहना चाहते हैं वह इधर उधर की बातों पर ध्यान ना दे। तो इसके पीछे का जो था कि भाई जब शासन व्यवस्था चलती है तो कई लोग ऐसा होते हैं कि जो शासन के कार्यों के लिए दूसरे लोगों को भड़काते हैं। अब अगर आप सुन ही नहीं पाओगे तो उनकी बातों के यानी उनके भड़काने में आ ही नहीं पाओगे। तो चुपचाप अपने आंख और कान बंद कर लो और शासन व्यवस्था जैसी चल रही है चलने दो, उसमें कोई भी ना तुम देखोगे ना तुम सुनोगे और ना ही तुम्हें तकलीफ होगी, तो जो जैसा चल रहा है वैसा चलता रहेगा। अब तीसरा उन्होंने हुक्म क्या दिया, लोग अपने होंठ सिलवा लें। अब होंठ सिलवा लेने का तात्पर्य क्या यहाँ पर राजा का देने का है कि शासन व्यवस्था कोई कार्य कर रहा है और आपके मन में ऐसे कोई उग्र भाव आते हैं तो आप अपना अगर मुंह आपका सिला रहेगा तो आप उनके खिलाफ बोलेंगे नहीं। तो मुंह सिलने का तात्पर्य है कि शासन व्यवस्था के खिलाफ कोई भी अशब्द ना बोला जाए, ना ही लोगों को भड़काया जाए। तो क्या था, सब लोग अपने अपने कार्य में व्यस्त रहे, शासन व्यवस्था की नीतियों व योजनाओं पर बात ना करें, क्योंकि बात करने से समय बर्बाद होता है, इसीलिए अपने काम से मतलब रखें, शासन व्यवस्था के कार्यों में बाधा उत्पन्न ना करें। तो ये तीन उसने हुक्म दिए थे राजा ने। तो देखिए क्या है, उपर्युक्त सभी आदेशों का निहितार्थ यह है कि प्रजा अंधी, बहरी और गूंगी बनी रहे, ताकि राजा निरंकुश होकर अपनी इच्छा अनुसार काम करता रहे तथा वह राजा के किसी भी अनैतिक कार्य का विरोध ना करे। तो बेसिकली काम क्या था कि शासन व्यवस्था जैसी चल रही है वैसी चलती रहे, कोई व्यक्ति उसमें किसी भी तरह का हस्तक्षेप ना करे, ना ही राजा के किसी कार्यों पर उंगली उठाए। इसलिए उसने पूरी जनता को अंधा, बहरा और गूंगा बनने का आदेश दे दिया था। अब आते हैं प्रश्न संख्या पांच पर। यहां पर देखिए क्या है, मजदूरों को Char Haath देने के लिए मिल मालिक ने क्या किया और उसका क्या परिणाम लिखना। तो अब ये प्रश्न जो हमसे पूछा गया था ये पूछा गया सन 2015 में। भाई मजदूर मालिक क्या चाहता था, इसके जरिए ये जो कहानी हमने पढ़ी थी Char Haath, इसमें क्या था, मजदूरों के शोषण के बारे में हमारे सामने जो है असगर वजाहत जी ने रखा। तो वो क्या कहना चाहते हैं कि भाई आदमी के दो हाथ होते हैं, वो काम करता है। अगर आदमी के चार हाथ हो जाएं तो उसी समय में वो ज्यादा काम कर सकेगा। तो मिल मालिक के दिमाग में भी ये बात आई और उसने क्या किया, वैज्ञानिकों का एक पूरा जो है फौज खड़ी कर दी कि हमारे सारे मजदूरों के दो दो हाथ और लगा दो। अब वो लग नहीं पाया, नतीजा क्या हुआ, कई मजदूर जो हैं वो तो मृत्यु को भी प्राप्त हो गए। लेकिन बाद में उसको ये समझ में आया कि हम क्या करें, लोगों क्या कहते हैं, मजदूरों की सैलरी कम कर दें, उतनी सैलरी में हम और मजदूर रख लें तो हमारा प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। उसको बाद में ये चीज़ समझ में आई थी। तो देखिए क्या है, मजदूरों को चार हाथ देने के लिए मिल मालिक ने कई प्रयोग किए। सर्वप्रथम उसने बड़े वैज्ञानिकों को अच्छी रकम देकर इस कार्य के लिए नियुक्त किया, परंतु अनेक वर्षों तक प्रयोग और शोध के बाद वैज्ञानिक ने इस कार्य की सफलता में संदेह व्यक्त किया कि भाई उनको मजदूरों को चार हाथ नहीं लग पा रहे हैं। इसके बाद मिल मालिक स्वयं इस कार्य में लग गया। उसने कटे हुए हाथ मंगवाए और मजदूरों को लगा लगवाने लगा, लेकिन वह असफल हुआ, भाई नहीं लग पाया। फिर उसने लकड़ी के हाथ लगवाने का प्रयास किया, परंतु सफलता नहीं मिली। अंत में उसने लोहे के हाथ लगवा दिए, जिसमें मजदूर की मृत्यु हो गई। इन सब का यह परिणाम लिखा कि मिल मालिक को यह बात समझ में आ गई कि मजदूरों के हाथ नहीं बढ़ाए जा सकते, अपितु मजदूरी आदि करके दुगने मजदूर रखे जा सकते हैं। यानी कि हम एक मजदूर को जितना भी पेमेंट कर रहे हैं उसकी सैलरी उसे हाफ कर दो और उसी हाफ सैलरी में आप दूसरा मजदूर रख लो, तो हो गए ना उसी सैलरी में चार हाथ, और प्रोडक्शन बढ़ जाएगा उससे, मतलब आप भाई चार हाथ से ज्यादा काम होगा। तो ये बात अंत में मिल मालिक को समझ में आई। प्रश्न संख्या छह है, यहाँ पर देखिए दो प्रश्न हैं, एक ही चीज पूछी जा रही है, अलग अलग सालों में है और थोड़ा घुमा फिराकर प्रश्न पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है, शेर कहानी के आधार पर हमारी सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था पर टिप्पणी कीजिए। तो जो शेर लघु कथा हमने पढ़ी थी उसके आधार पर हमें बताना है कि हमारी राजनीतिक और सामाजिक व्यवस्था क्या है। ये प्रश्न हमसे 2014 में पूछा गया है। दूसरा प्रश्न है, शेर लघु कथा के व्यंग को आज के सामाजिक राजनीतिक संदर्भों में स्पष्ट करो। तो अब ये प्रश्न जो हमसे पूछा गया ये भी सन 2014 में ही पूछा गया है। अब 14 में पूछा हुआ, एक ही सेट में दो क्वेश्चंस तो नहीं आएंगे एक ही जैसे, ये अलग अलग सेट्स में पूछा गया है, ठीक है ना। आपको पता है कि बोर्ड एग्जामिनेशन के कई सेट्स बनते हैं, तो ये अलग अलग सेट्स में पूछा गया है। तो अब यहाँ पर आपको बताना है राजनीतिक सामाजिक संदर्भ में हमें शेर लघु कथा के माध्यम से स्पष्ट करना है। शेर लघु कथा में शेर हमारी सत्ता और व्यवस्था का तथा लेखक आम आदमी का प्रतीक है। भाई लेखक से भी तो कहा गया था कि शेर के मुंह में चले जाओ, तो यहाँ पर क्या है, शेर सत्ता और व्यवस्था का प्रतीक है और लेखक आम आदमी का प्रतीक है, जो व्यवस्था के छल कपट और कूटनीति को समझते हुए उसके विरोध में आवाज उठाने लगा।
लेखक ने बोला भाई सारे जानवर तो जा रहे थे, लेखक ने बोला मैं नहीं जाऊंगा, तो उसने उनके विरोध में आवाज उठा दी। ऐसी स्थिति में गौतम बुद्ध का रूप धारण करके बैठा हुआ शेर अपने वास्तविक रूप में आ जाता है। लेखक ने जैसे ही बोला कि मैं नहीं जाऊंगा, तो जो शेर एकदम शांत मुंह खोले बैठा था और सारे जानवर उसके मुंह में जा रहे थे, वो क्या हो गया, वो एकदम से हिंसक हो गया। क्यों? झपटने के लिए कि भाई मेरा विरोध किसने किया, इसलिए वह अपनी खामोशी को त्याग कर दहाड़ता हुआ लेखक की ओर झपट पड़ता है और उसे कच्चा ही निगल जाना चाहता है। लेखक ने बताया कि बिल्कुल यही स्थिति हमारी शासन व्यवस्था की है। वह उसकी सुनते रहने, समर्थन करने में भलाई है और विरोध का स्वर उठते ही कुचल देने के लिए वह साम दाम दंड भेद सभी तरीके अपना लेती कि जब तक शासन व्यवस्था चल रही है, हम मुंह बंद करके उनकी सारी बातों को सुन रहे हैं तब तक बिल्कुल सही है, लेकिन जैसे ही हमने विरोध में आवाज उठाई वो हर तरीके से हमारे इस विरोध को कुचल देना चाहते हैं। चा-, अगर उसके लिए उन्हें हमें भी खत्म करना पड़े, विरोध के साथ साथ अगर हमें भी खत्म करना पड़े तो वो हमें भी खत्म कर देते हैं। आज हमारी सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था अहिंसावादी और न्यायप्रिय होने का ढोंग कर भोले भाले लोगों को अपने जाल में फंसा लेती है और ये लोग व्यवस्था का शिकार होकर अपनी पहचान ही खो देते हैं। इसीलिए मैं इस कथन को पूर्णतः सहमत हूं कि यह कहानी हमारी सत्ता और व्यवस्था पर सटीक व्यंग करती है। आप अभी भी देख लो, किसी भी शासन व्यवस्था में हो, आप अगर उस शासन व्यवस्था की हर बात को मानते हो तो ठीक है, अगर आपने विरोध किया तो आपको कुचलने के हर एक तरीके अपनाए जाते हैं। अब आ गए प्रश्न संख्या सात पर। यहाँ क्या दिया है, इस कहानी में हमारी व्यवस्था पर जो व्यंग किया गया है उसे स्पष्ट कीजिए। इस कहानी का तात्पर्य है शेर में, शेर लघु कथा में जो हमारी व्यवस्था पर जो व्यंग किया गया है उसे स्पष्ट करना है। ये प्रश्न हमसे पूछा गया है सन दो हज़ार तेरह में। तो देखिए क्या है, शेर लघु कथा के माध्यम से लेखक ने वर्तमान शासन व्यवस्था की विडंबना पर व्यंग किया है। जो उसकी जो सोच है शासन व्यवस्था की, उसके जो कृत्य हैं, कर्म हैं, उन पर वो व्यंग कर रही है। इसके साथ ही साथ उन्होंने समाज के ऐसे व्यक्तियों के व्यक्तित्व को भी प्रकाशित किया है जो दोहरा जीवन जीते हैं, जैसे कि शेर है। शेर बड़ा अहिंसक गौतम बुद्ध बना बैठा रहा, लेकिन जैसे ही मना किया वो अहिंसक बन गया। तो उसी तरीके से राजनीतिक सामाजिक समाज में भी ऐसे बहुत से लोग इस दोहरे मुखौटों के साथ जीते हैं। समाज सेवी, राजनेता, देशभक्त और अहिंसावादियों के पाठ पाखंड को उजागर किया है। इसमें ये चीज बताई है कि किस तरीके से ये लोग पाखंड करते हैं बैठकर।
आज राजनीति, धर्म और शासन मात्र अपने स्वार्थ सिद्ध के लिए जब तक हम तत्कालीन शासन व्यवस्था और उसके कर्ता धर्ताओं का समर्थन करते रहें तब तक सब कुछ अनुकूल रहता है, परंतु जैसे ही हम अपने हितों की आवाज उठाते हैं अथवा उनकी कार्यशैली पर प्रश्न करते हैं, तुरंत ही वह अपना मुखौटा उतारकर हिंसक रूप में हमारे सामने आते हैं और विरोधी स्वरों को तब तक कुचलने का प्रयास करते हैं जब तक उनका मुंह बंद नहीं हो जाता है। तो यानी कि वो अपनी मर्जी से निरंकुश शासन चलाते रहते हैं। हमने आवाज़ उठाई तो हर तरीके से वो हमें दबाने की कोशिश करते रहते हैं, एकदम अहिंसक हो जाते हैं। और इस प्रश्न के साथ हमारा ये चैप्टर यहाँ पर खत्म हुआ। I hope आपने देख लिया होगा कि किस तरीके से घुमा फिरा कर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। बिल्कुल अच्छे से तैयारी करिएगा। कुछ चैप्टर इसमें आपके इस बुक अंतरा भाग दो में बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनसे फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस हर साल में पूछे जाते हैं। तो ये चीज़ आप लोग इस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को देखकर समझ जाएंगे कि कैसे कैसे वो पूछे जा रहे हैं, तो उसी हिसाब से आप इनकी तैयारी कीजिए। चलिए नेक्स्ट चैप्टर के साथ फिर से मिलेंगे। Thank you for watching, bye bye.